YM news and Yojana Haryana YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद आशा व कामना करता हूं आप सभी भाई बहन ठीक होंगे, बेहतर होंगे। haryana chirag yojana तीसरी से 12वीं तक फ्री, ये बीच में भी मार्च में जो ये आया था लेकिन इसे खिसका दिया गया था। 15 मार्च को इसके ऑनलाइन इसके जो आवेदन थे, फॉर्म जो थे वो शुरू होने थे, लेकिन स्कूलों का डाटा नहीं आया था, तो स्कूलों का पूरा लिस्ट आ गया। आवेदन फॉर्म आज से शुरू करवा लिए गए हैं। उसी दिन से इस पर बंद आवेदन फॉर्म हो चुके थे, उस समय फॉर्म भरे ही नहीं गए थे, स्कूलों ने एक्सेप्ट नहीं किए थे। तो भाई धमाका आज हो चुका है, आवेदन फॉर्म आज से शुरू हो चुके हैं। फैमिली आईडी में 1,80,000 से कम इनकम जिनकी है उनके बच्चों को फ्री निःशुल्क शिक्षा जो है इसके तहत दी जाती है। हरियाणा प्रदेश सरकार जिस भी प्राइवेट स्कूल में आपके बच्चे का एडमिशन होता है, आपके बच्चे की फीस हरियाणा प्रदेश सरकार सीधा स्कूल के खाते में डालती है। और सरकार ने क्लास वाइज जो है फीस इनकी तय कर रखी है कि यदि आप इस योजना के तहत इतने बच्चों को आप जो है शिक्षा देंगे तो हम उनकी फीस इतनी देंगे। तो दोस्तों प्राइवेट स्कूल में फ्री पढ़ाई, सरकार देगी फीस, ऑनलाइन आवेदन आज से शुरू, ऑफलाइन आवेदन ऑफलाइन आवेदन आज से फॉर्म आपके शुरू कर लिए गए हैं। संपूर्ण ए टू जेड जानकारी दूंगा, गला थोड़ा बैठ रहा है, कोई भी जानकारी छोड़ूंगा नहीं। बहुत बड़ी ये योजना है हरियाणा प्रदेश के अंदर। इसे पहले हरियाणा एक सौ चौंतीस ए के नाम से जाना जाता था, लेकिन पिछले साल इसे जो है नाम बदलकर इसका चिराग योजना कर दिया गया और इसमें कुछ बड़े बड़े अमेंडमेंट भी इस योजना के तहत किए गए थे। नर्सरी से दूसरी कक्षा तक का जो होता है वो राइट टू एजुकेशन के तहत एडमिशन होता है, आरटीई के तहत फ्री जो एडमिशन होता है प्राइवेट स्कूल्स में, उसके फॉर्म भरे जा चुके हैं। वो हमने आपको रिपोर्टिंग भी आपको की थी साथियों। कोई जानकारी छोड़ते नहीं, कोई जानकारी बचती नहीं। हरियाणा फैमिली आईडी हो, हरियाणा बीपीएल राशन कार्ड हो, हरियाणा में केंद्र सरकार की छोटी बड़ी योजना हो, या फिर हरियाणा का कुछ भी ऐसा हो जिसका लेना देना आपसे हो, वो सभी अपडेट आपको सबसे पहले सबसे तेज देने का काम करते हैं साथियों। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों ये जो है नोटिस, ये जो पूरा का पूरा जो है आज के समाचार प्रिंट मीडिया भी जो है पूरी तरीके से भरा हुआ है। ये बहुत बड़ा धमाका है हरियाणा प्रदेश सरकार द्वारा है। ये आप देख सकते हो, सभी जिला शिक्षा अधिकारी, सभी डीईओज एंड बीईओज को ये लेटर लिख दिया गया है। मुख्यमंत्री हरियाणा समान शिक्षा राहत सहायता एवं अनुदान, इसकी शॉर्ट फॉर्म में इसे chirag scheme बोला जाता है। तीसरी कक्षा से 12वीं कक्षा तक मान्यता प्राप्त जो आपके नजदीक स्कूल है उनमें जो है एडमिशन के बारे में दिशा निर्देश दे दिए गए हैं। यहाँ पूरा इसका वो है। अब इसकी आगे की जानकारी हम आपको दिखा देते हैं। 1230 प्राइवेट स्कूलों ने सरकार से बोला था कि हम जो है इसके तहत आप बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, हम आपसे फीस ले लेंगे, बच्चे को निःशुल्क पढ़ाना चाहते हैं। लेकिन सरकार ने 1230 में से 224 ही स्कूल सेलेक्ट किए हैं। पूरे हरियाणा प्रदेश के अंदर 224 स्कूल हैं, यानी एक जिले के अंदर 10 से 11 स्कूल ये सेलेक्ट किए गए हैं। तो दोस्तों इनका जो आवेदन है, इनका आवेदन ये आपका 4 मई से 12 तक आवेदन होगा और इसकी स्कूल की पूरा का पूरा लिस्ट जारी कर दी गई है। ये हरियाणा सरकार की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर भी उपलब्ध है और ये 224 स्कूल की ये जिला वाइज डिस्ट्रिक्ट वाइज इस तरह की जो है ये थोड़ा लिस्ट थोड़ा वो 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 है। साथियों जब हमने ये पीडीएफ का स्क्रीनशॉट लिया तो ये थोड़ी जूम इसकी क्लियरिटी डाउन हो गई है। बाकी आपका जो नज़दीकी प्राइवेट स्कूल है उस प्राइवेट स्कूल में आपके बच्चे को फ्री पढ़ाया जाएगा। फॉर्म आपको वहीं से लाना है। 4 मई से 12 मई तक आपके आवेदन होंगे। उसके बाद 13 मई को आपको ड्रॉ निकाला जाएगा। 13 मई को ड्रॉ निकालने के बाद साथियों फिर इनके जो आवेदन शुरू होंगे वो 15 मई से 25 मई तक आवेदन होंगे। यदि मान लो किसी स्कूल के अंदर 30 सीटें हैं, 30 सीटें, बानवे सौ बच्चे इनके अंदर फ्री पढ़ेंगे। 224 स्कूल हैं, 10,000 के करीब बच्चे हैं, बानवे सौ नौ हजार दो सौ के करीब बच्चों को इनको जो है फ्री शिक्षा देनी है इन 224 स्कूलों को इस चिराग योजना के तहत साथियों। तो दोस्तों यहाँ जिला वाइज भी इन्होंने बताया है कि किस जिले के कितने स्कूल है। तिरानवे सौ अड़सठ सीटें हैं जो इसके तहत जो है भरी जानी है। ये आपको मैं पूरा समझा देता हूँ, इसके दिशा निर्देश भी आपको बताऊंगा। थोड़ा मैं ये आपको दिखा देता हूँ, कोई डाउट नहीं छोड़ूंगा भाई। पहले तारीख देख लो, 4 मई से 12 मई। आवेदन जो होगा ऑफलाइन होगा, स्कूल से आपको आवेदन प्राप्त करना है या फिर नजदीकी सीएससी सेंटर से आपको इसका फॉर्म ले लेना है। ये वाला फॉर्म रहेगा वो भी दिखाऊंगा। 4 मई से 12 मई तक आपके आवेदन होंगे। 15 मई से 25 मई यानी 13 मई, इसके बाद 13 मई को आपका ड्रॉ निकाल दिया जाएगा। यदि किसी स्कूल में 50 सीटें हैं और बच्चे 50 ही 50 या 40 या 30 यानी सीटों से कम बच्चों का उसमें जो है फॉर्म जमा होते हैं, आवेदन फॉर्म बच्चे भरते हैं, तब तो ड्रॉ नहीं निकलेगा, सीधा उनको जो है उसके अंदर एडमिशन दे दिया जाएगा। यदि 50 बच्चे हैं, 100 बच्चों ने फॉर्म भर दिया तो भाई यहाँ ड्रॉ निकलेगा, ना मेरिट देखी जाएगी आपकी लास्ट ईयर की, ना कुछ देखा जाएगा, एक डिब्बे में पर्ची डाल दिया जाएंगी और उनमें से 50 जितनी भी सीट उस स्कूल के अंदर है वो जो है वो पर्चियाँ उस डिब्बे में से निकाल ली जाएंगी। जिनकी वो पर्ची आएंगी उनको इसके अंदर आवेदन उस इनके अंदर सेलेक्ट वो एडमिशन दिलवा दिया जाएगा। और पूर्व बाकायदा नोटिस बोर्ड जो स्कूल का रहेगा उस नोटिस बोर्ड पर भी जो वो है वो चस्पाया जाएगा, वो चिपकाया जाएगा, जिस बच्चे का नाम चिराग योजना के तहत सेलेक्ट ड्रॉ में जिनका नाम आएगा। तो 15 से 25 मई तक। तो साथियों अब इसका हम आपको बता देते हैं पूरा का पूरा। ये इसका आवेदन फॉर्म है, इसे नर्सरी क्लास का बच्चा भी भर लेगा, इसमें इतनी बड़ी चीज है नहीं जो मैं आपको बताऊं साथियों। ये एडमिशन नंबर यहाँ पूरा का पूरा नेम वाम ये सब कुछ, और नीचे जो है इसके यहाँ ये रिसिप्ट है, यहाँ से नीचे स्कूल वाला करेगा, आपको कुछ नहीं करना है। जिस भी स्कूल में आपको एडमिशन लेना है आपको उस स्कूल में ये फॉर्म जमा करके आना है। और अपना नज़दीकी स्कूल जो है सीएससी सेंटर से लिस्ट निकलवा लेना, जो भी आपका नज़दीकी स्कूल हो आप उस नज़दीकी स्कूल का भर सकते हो। और आप एक से अधिक स्कूलों में फॉर्म भर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एडमिशन आपका एक ही स्कूल में होगा, ये बात भी आप ध्यान रखना। आपके नज़दीक यदि चार, तीन या दो स्कूल हैं तो दोनों स्कूलों में आप आवेदन फॉर्म अलग अलग भर सकते हो, लेकिन एडमिशन एक स्कूल के अंदर आपका होगा। तो साथियों यहाँ अब आपके इसको देख लेते हैं, इस योजना की मुख्य मुख्य जो आपकी जो बातें हैं वो टर्म एंड कंडीशन जो होती है वो क्या है। ये जो योजना है तीसरी से बारहवीं तक लागू होती है। इस स्कीम के तहत केवल वही छात्र पात्र पात्र होंगे जिन्होंने गत शैक्षणिक वर्ष में अपनी शिक्षा सरकारी विद्यालयों से प्राप्त या उत्तीर्ण की है। यानी यदि तीसरी में जा रहा है बच्चा तो दूसरी उसकी सरकारी स्कूल से होनी चाहिए, यदि दसवीं में जा रहा है तो उसकी नवीं सरकारी स्कूल से होनी चाहिए, यदि ग्यारहवीं में जा रहा है तो दसवीं उसकी सरकारी स्कूल से होनी चाहिए। तो दोस्तों ये इसकी सबसे बड़ी जो टर्म एंड कंडीशन है ये है, यानी लास्ट ईयर उसका सरकारी स्कूल से होना चाहिए। छात्र दाखिले है तो केवल उसके वर्तमान खंड जिसमें वह पढ़ रहे हैं उसी खंड के मान्यता प्राप्त निजी विद्यालय में उपलब्ध सीटों पर दाखिले के लिए पात्र होगा तथा वे खंड में एक से अधिक विद्यालयों में भी दाखिले के लिए आवेदन कर सकता है। यानी जिस ब्लॉक के अंदर आप फिलहाल पढ़ रहे हो आप उसी ब्लॉक के किसी भी प्राइवेट स्कूल में आप इसका फॉर्म भर सकते हो, एक से अधिक के लिए आप फॉर्म भर सकते हो, लेकिन अलग खंडों में आप फॉर्म नहीं भर सकते। मान लो आप हिसार डिस्ट्रिक्ट से हैं, आपका ब्लॉक मान लो हांसी है, आपका ब्लॉक हांसी है तो आप हांसी के ही ब्लॉकों में जो है ये फॉर्म भर सकते हो, ना कि आप बरवाड़ा के निजी जो है बरवाड़ा के प्राइवेट स्कूल में आप ये फॉर्म भरोगे, नहीं भर सकते। तो दोस्तों हांसी के तो चाहे आप कितने ही ब्लॉक के कितने ही स्कूलों में प्राइवेट में आप आवेदन फॉर्म भर सकते हो। सभी मान्यता प्राप्त निजी विद्यालयों कक्षानुसार घोषित सीटों का जो विवरण है विभागीय वेबसाइट पर दर्शा दी गई दर्शा दी गई है। स्कूलों के नाम भी और किस स्कूल के अंदर किस क्लास की कितनी सीटें हैं वो भी दर्शा दी गई हैं। यहाँ अभिभावक छात्र मान्यता प्राप्त निजी विद्यालय में चार मई से बारह मई तक आवेदन कर सकते हैं। स्कूल देख लेना, ऑफलाइन ये फॉर्म रहेगा जो मैंने आपको दिखाया है, उस स्कूल के अंदर आपको ये भर के आना है, जमा करके आना है, जिस भी स्कूल में आप एडमिशन लेना चाहते हो। तेरह मई को ड्रॉ निकलेगा, लॉटरी ड्रॉ निकलेगा, वो मैंने बताया है, डिब्बे में बंद कर लेंगे पर्चियों को, जितने भी बच्चों ने फॉर्म भरे हैं या फिर उनके फॉर्म को वो कर लेंगे, एक बॉक्स में वो कर लेंगे और एक रैंडमली एक छोटे से बच्चे से उन फॉर्म को जो है उठवा लिया जाएगा। जो फॉर्म आएंगे उनको जो है इसके अंदर उनका दाखिला दिलवा दिया जाएगा। तो दोस्तों आपको तेरह मई को पहुंचना है। लॉटरी ड्रॉ के पश्चात मुख्य सूची में सफल छात्रों द्वारा निर्धारित तिथि तक दाखिला न लेने पर उनकी रिक्त सीटों पर वेटिंग लिस्ट लगा दी जाएगी। यदि पंद्रह मई से पच्चीस मई तक आपका फर्स्ट लिस्ट में आपका नाम आ जाता है और आप अपना एडमिशन नहीं लेते हो तो वेटिंग लिस्ट छब्बीस मई से इकतीस मई तक किए जाएंगे। यानी फर्स्ट लिस्ट में आपका नाम आता है तो आपको पच्चीस मई से पहले पहले अपना एडमिशन उस स्कूल के अंदर करवाना होगा। यदि आप पच्चीस मई तक एडमिशन नहीं करवाते हो तो आपकी सीट खाली दर्शा दी जाएगी। उसके बाद इस दाखिला अवधि में डीईओ, बीईओ या फिर जो है विद्यालयों में विभागीय मनोनीत फिर स्कूलों के लिए आदेश है, यो भाई एक लाख अस्सी हजार रुपये से फैमिली आईडी के अंदर इनकम कम रहनी चाहिए। यो भी एक बड़ा वो है साथियों। यदि फैमिली आईडी के अंदर एक लाख इक्यासी हजार रुपये है तो आप नहीं भर पाएंगे, चाहे आपका बीपीएल है या नहीं है। बीपीएल मैटर नहीं करता, मैटर करता है आपकी जो फैमिली आईडी में इनकम है वो कितनी है। एक अस्सी से कम आपकी होनी चाहिए। एसएलसी आपके पास होना चाहिए। फैमिली आईडी अनिवार्य है। फीस प्रतिपूर्ण राशि के लिए मान्यता प्राप्त निजी विद्यालय पात्र होंगे, ये फिर उनके लिए है। बाकी जो मैंने आपको बता दिया, इसमें फीस तय कर रखी है, तीसरी से पांचवी तक सात सौ रुपये, पांचवी से नवीं तक आठ सौ रुपये और नवीं से बारहवीं तक हजार रुपये। ये सरकार स्वतः उन स्कूलों को खुद आप उनके खाते में डालेगी। जितने भी बच्चों का ये एडमिशन करेंगे आपकी फीस सरकार भरेगी, आपसे एक रुपये नहीं लिया जाएगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी, जानकारी अच्छी लगी होगी। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।